नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे channel education point P K four U पे स्वागत है। आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कैलेंडर का वैसे सवाल जो एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आइए चलते हैं बिना किसी देरी के सवाल की ओर। तो इसमें पहला सवाल बोला गया है, यदि आज गुरुवार है तो 25 दिन बाद कौन सा दिन होगा? ये सब आसान सवाल है, आप भी बना सकते हैं। तो देखिए आज गुरुवार है, 25 दिन बाद, तो इसमें पहले हम क्या करते हैं, ओड डेज निकालते हैं। तो 25 का ओड डेज कितना आएगा, 7 से भाग देंगे तो कितना आएगा, सात तरीक इक्कीस, चार दिन आएगा ओड डेज। तो गुरुवार में जो है आप 4 दिन ऐड कर देंगे। तो गुरुवार के बाद आप 4 दिन कौन सा आएगा, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सोमवार। इसका सही उत्तर हो जाएगा मंडे। नेक्स्ट सवाल की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट सवाल भी सेम सवाल ही है, बट यहाँ बस बोला गया है 50 दिन पहले। जब पहले बोला जाएगा तो घटा देना है। तो 50 दिन है तो 50 दिन का अब विषम दिन निकालेंगे और डेज 7 से भाग देंगे तो विषम दिन कितना आएगा, एक। यहाँ पहले बोला गया है तो सोमवार में आप क्या करेंगे, एक माइनस कर देंगे, इसका सही उत्तर कितना हो जाएगा, संडे। नेक्स्ट सवाल की ओर चलते हैं। देखिए इस सवाल में दिन ना पूछ के सप्ताह पूछ दिया गया है कि 30 सप्ताह बाद कौन सा दिन होगा। तो सप्ताह में विषम दिन कुछ भी नहीं होता है, अर्थात जीरो होता है। इसका सही उत्तर क्या होगा, जो क्वेश्चन में दिया दिन रहेगा वही उसका उत्तर भी हो जाएगा। तो मंगलवार दिया गया है तो मंगलवार ही उसका उत्तर हो जाएगा। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, मंगलवार ही होगा। अगर यहाँ दिन रहता तब फिर बनाते हैं, लेकिन सप्ताह है, सप्ताह में कुछ भी नहीं करना है, चाहे ये तीस सप्ताह हो, चाहे बत्तीस हो, चाहे पैंसठ हो, कुछ भी हो, इसको नेगलेक्ट कर देना है। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। इस सवाल में आप देखेंगे कि बोला गया आज रविवार है तो आज से चौदह दिन बाद कौन सा दिन होगा। ये सवाल आप खुद से भी बना लीजिए, इसके पहले भी मैंने बता दिया है, तो आप आराम से बना लेंगे। दो दिन आएगा, दो दिन रविवार के बाद जोड़ दीजिए। नेक्स्ट सवाल की ओर चलते हैं। इस सवाल में थोड़ा सा टेक्निक है, देखिए इसमें क्या टेक्निक है। यहाँ बोला गया है आज रविवार है तो पंद्रहवां दिन बाद बोला गया है। इन बातों पर याद रखिएगा। वहाँ जब बोला जाए तो हम जो जवाब देते हैं एक दिन घटा कर देते हैं। जब पंद्रहवां दिन बोला जाए तो हम मानते हैं इसको चौदह दिन बाद पूछा गया है। तो रविवार से आप जो है चौदह दिन बाद बताएंगे, तो चौदह दिन का जो ओड डेज आएगा कितना आएगा, जीरो आएगा, सात से कट जाएगा। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, संडे ही हो जाएगा।
नेक्स्ट सवाल, इस सवाल में आप देखेंगे क्या बोला गया है कि बीते हुए कल से दो दिन पहले रविवार था, तो आने वाले कल के चार दिन बाद कौन सा दिन होगा। तो इसमें कुछ नहीं करना है, बस एक इसका खाका तैयार कर लेना है, तुरंत बन जाएगा। देखिए यहाँ पहले बोला गया है बीता हुआ कल, ठीक है, बीता हुआ कल है तो एक हो जाएगा एक दिन। फिर बोला है दो दिन पहले, दो लिख देंगे। फिर उसके बाद बोला गया है आने वाले कल के, यहाँ से आने वाला कल एक दिन। फिर बोला गया है चार दिन बाद, चार जोड़ देंगे, तो टोटल कितना हुआ, चार एक पाँच दो सात एक आठ डेज। तो आठ डेज का विषम दिन निकालेंगे कितना आएगा, एक दिन। तो यहाँ है दिया गया है रविवार है, तो एक दिन बाद क्या हो जाएगा, सोमवार हो जाएगा। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, सोमवार हो जाएगा। इसी तरह से यहाँ पे दो दिन के जगह पचास दिन, नब्बे दिन कुछ भी हो, उसका विषम दिन आप लिखिए और आराम से सवाल को हल कर लीजिए। देखिए इसमें आप देखेंगे जस्ट उसी तरह का सवाल है, बोला गया बीते हुए कल से, इसके लिए एक लिखेंगे। फिर बोला गया दस दिन, दस लिख लिए। फिर बोला गया है आने वाले कल, फिर एक लिख लिए। फिर बोला गया है दस दिन बाद, फिर दस लिख लिए। तो क्या बन गया आपका, दस दस बीस दो बाईस, सात से भाग देंगे तो विषम दिन आपका कितना आएगा, एक दिन। तो एक दिन बढ़ा देंगे तो रविवार से एक दिन बाद क्या हो जाएगा उत्तर, प्लस जब कर देंगे एक दिन तो सोमवार हो जाएगा उत्तर। नेक्स्ट सवाल देखिए, ये सवाल जो है बाकी सभी सवालों से थोड़ा ज़्यादा अच्छा सवाल है, तो इस सवाल पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है, थोड़ा सा ज़्यादा। यहाँ देखिए पहले तो बोला गया यहाँ पाँचवा दिन, देखेंगे जब क्वेश्चन आप पढ़ेंगे तो यहाँ आपको मिलेगा पाँचवा दिन। तो आपको तो पता है जब वहाँ बोला जाता है तो एक दिन हम कम काउंट करते हैं, अर्थात चार दिन बाद। अब देखिए इक्कीस से चार दिन बाद कितना आपका हो गया, इक्कीस में जब चार जोड़ेंगे तो आपका कितना हो गया, पच्चीस। ठीक है, अब यहाँ सवाल में था किसी माह का तीसरा दिन सोमवार है, अर्थात तीन तारीख जो है आपका क्या है, सोमवार है। यहाँ लिख दिए तीन तारीख सोमवार है। हमको जाना है कितना तारीख तक, पच्चीस तारीख तक। तो आप जानते हैं कि हर सप्ताह में जो है जीरो दिन विषम दिन होता है, अर्थात जब तीन तारीख सोमवार है तो एक सप्ताह बाद हम बोलेंगे कौन सा दिन होगा, तो आप सीधा बोलेंगे सोमवार ही होगा। अर्थात हर सप्ताह में वही डेट आता है, चाहे कितना ही सप्ताह क्यों ना हो, कि इन दोनों के बीच कितना सप्ताह आ रहा है, तीन और पच्चीस के बीच में, तो तीन सप्ताह मैक्सिमम आ रहा है, क्योंकि जब तीन सप्ताह में इक्कीस दिन होगा और तीन चौबीस दिन आएगा तो तीन सप्ताह यहाँ पे इंक्लूड हो सकता है। यहाँ से आपका जो है थ्री वीक जो है इंक्लूड हम कर सकते हैं पच्चीस तक पहुँचने के लिए। तो थ्री वीक भी इंक्लूड कर देंगे तब भी जो हमारा डेट रहेगा वो हमारा सोमवार ही रहेगा। जब तीन वीक इंक्लूड करेंगे अर्थात इक्कीस दिन, तो हमारा बन जाएगा कितना, चौबीस तारीख। चौबीस तारीख भी आपका क्या बना है, सोमवार ही है। तो हमको चाहिए पच्चीस तारीख को कौन सा दिन होगा, आराम से निकाल लीजिए। एक दिन आगे का बोला गया है, सोमवार के बाद एक दिन आगे कौन सा दिन होगा, तो मंगलवार होगा। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका, मंगलवार। उम्मीद है आप ये सभी सवाल सीख गए होंगे। ये सब में कोई ख़ास सवाल था नहीं। तो कैलेंडर का वीडियो जो है चारों पार्ट में बना है, आप चारों पार्ट ज़रूर देखेंगे तो आपको पूरा रूप से कैलेंडर का हर सवाल आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपका एक भी सवाल एग्जाम में नहीं छूटेगा, चाहे वो कठिन सवाल हो चाहे एवरेज सवाल हो, हर सवाल को आप बहुत ही काफ़ी कम समय में बना लीजिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपको कोई प्रॉब्लम है तो वह भी आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं, हम उस टॉपिक पर अलग से एक सेपरेट वीडियो बना देंगे। नमस्कार, जय हिंद।